Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो चलिए आज हम अपनी प्रैक्टिस हिंदी शिक्षण की स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन, पाठ्य पुस्तक हिंदी शिक्षण का साध्य है, हिंदी शिक्षण का साधन है, मनोरंजन का साधन है या मार्गदर्शक है। तो जो हमारी पाठ्य पुस्तक है वो क्या है? हिंदी शिक्षण का साध्य है या हिंदी शिक्षण का साधन है, मनोरंजन का साधन है या मार्गदर्शक है? तो देखिए इसका ये क्वेश्चन जो है, इस टाइप का क्वेश्चन वो एग्जाम में पूछा जाता है जहाँ हमें साध्य और साधन में कंफ्यूजन रहता है। तो पाठ्य पुस्तक जो है वो क्या है? साधन है, ठीक है, रिसोर्स का काम करता है हिंदी शिक्षण में। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, सुंदर लेखन अभ्यास के लिए उपयुक्त रहेगा। श्रुतलेख लिखना, प्रतिलेख लिखाना, अनुलेख लिखाना या कहानी लिखाना। श्रुतलेख यानी सुनकर जब लिखा जाता है, इसकी प्रैक्टिस करा के सुंदर लेख कर सकता है बच्चा। प्रतिलेख यानी कि जो भी लिखा हुआ है डॉट डॉट से, तो उसके ऊपर दोबारा से लिखना। अनुलेख यानी जो लिखा हुआ है उसके नीचे आप जब बच्चों को दे देते हैं कि उसी तरीके से लिखना है वो, या कहानी लिखना। इन चारों में से क्या होगा आपका सही उत्तर जिससे कि सुंदर लेखन अभ्यास जो है वो सही हो पाएगा। तो देखिए यदि हम अनुलेख लिखने को कहेंगे तो इससे राइटिंग जो है, हैंड राइटिंग बहुत सुंदर होगी। जैसा कि हम बच्चों को दे देते हैं, ऊपर एक लाइन जो है वो लिखने को दे देते हैं और फिर उसी की तरीके से ब्लैंक छोड़ दी जाती है और उसे देखकर लिखा जाता है। अच्छे सरस्वचर वाचन की, अच्छे सस्वर वाचन की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? प्रत्येक शब्द को बल और विराम के साथ पढ़ना, अर्थ समझते हुए मन ही मन पढ़ना, आरोह अवरोह के साथ पढ़ना या भाव भंगिमाओं का प्रदर्शन करना। ऑप्शन तो सभी ही सही लगते हैं, लेकिन हमें क्या देखना है? सस्वर यानी कि स्वर के साथ वाचन, तो उसकी कौन सी विशेषता नहीं है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अर्थ समझते हुए मन ही मन पढ़ना, क्योंकि ये तो मौन वाचन की विशेषता है। और प्रत्येक शब्द को बल और विराम के साथ पढ़ना, आरोह अवरोह के साथ पढ़ना, भाव भंगिमाओं का प्रदर्शन करना, ये सभी सस्वर वाचन की विशेषताएं कहलाती हैं। प्राथमिक स्तर पर वाचन का मुख्य उद्देश्य है।
मौखिक अभिव्यक्ति का विकास, पठन गति का विकास, शुद्ध उच्चारण की क्षमता का विकास, शब्द भंडार की वृद्धि। प्राथमिक स्तर यानी वन टू फाइव क्लास जो होती हैं उसमें वाचन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? जो बच्चों को कहानी वाचन या कविता वाचन कराई जाती है तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? मौखिक अभिव्यक्ति का विकास होता है इससे, पठन गति का विकास होता है, शुद्ध उच्चारण की क्षमता का विकास होता है या शब्द भंडार की वृद्धि होता है। तो देखिए इससे क्या होता है, बच्चे जब वाचन करते हैं तो शुद्ध उच्चारण जो है उसकी क्षमता का विकास होता है। ये है मुख्य उद्देश्य। बाकी जो उद्देश्य हैं ये भी वाचन के ही हैं। मौखिक अभिव्यक्ति का विकास होता है, पठन गति का विकास होता है और शब्द भंडार की वृद्धि भी होती है। लेकिन पूछा है हमसे मुख्य उद्देश्य, ठीक है, तो हमारा सबसे फर्स्ट जो है वो यही होगा कि इससे शुद्ध उच्चारण की क्षमता का विकास होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फाइव, बोलने का विकास करने के लिए आप कौन सा कार्यक्रम प्रमुखता से आयोजित करना चाहेंगे? यहाँ हमें क्या करना है, बोलने का विकास। प्रार्थना सभा में समाचार कथन कराना, उत्सवों में भाषण सुनाना, अंत्याक्षरी प्रतियोगिता आयोजित करना। देखिए ये जो अंत्याक्षरी है ये आपकी शब्द शुद्धि में आएगा तो इसी तरीके से लिखा जाता है, अंताक्षरी नहीं होता है, अंत्याक्षरी होता है, ठीक है। अंत्याक्षरी प्रतियोगिता आयोजित कराना, कथा सभा में मौखिक विचारों की अभिव्यक्ति कराना। तो करना है हमें बोलने का विकास, तो हम कौन सा कार्यक्रम को प्रमुखता देंगे? तो हम यहाँ पर देंगे कक्षा सभा में मौखिक विचार अभिव्यक्ति कराना। बच्चे अपने अपने विचारों को अभिव्यक्त करेंगे और जिससे बोलने का विकास होगा। क्वेश्चन सिक्स है, छोटे बच्चों की कल्पना शक्ति विकसित करने का उपयुक्त माध्यम है। महापुरुषों की जीवनियां, निबंध लेखन, पौराणिक गाथाएं, परियों की कहानियां। तो देखिए छोटे बच्चे हैं, उनकी हमें कल्पना शक्ति, उनका विकास करना है, बच्चे जिससे कि कल्पना कर सकें, सोच सकें, ठीक है। और बच्चे हैं छोटे, तो छोटे बच्चों के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त रहेगा परियों की कहानियां, क्योंकि बाकी जो तीन ऑप्शन है देखिए महापुरुषों की जीवनियां, निबंध लेखन, पौराणिक कथाएं, ये सभी बड़े बच्चों की कल्पना शक्ति को विकसित करने के लिए उपयुक्त हैं। भाषा शिक्षण में दृश्य श्रव्य साधनों का मुख्य प्रयोजन है। शिक्षक के कार्य को सरल बनाता है, छात्रों की विभिन्न इंद्रियों को क्रियाशील बनाना, छात्रों को नवीन उपकरण के प्रति उत्सुक बनाना या पाठ में कक्षा का अवधान बनाए रखना। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दृश्य श्रव्य सामग्री जो है वह शिक्षक के कार्य को सरल भी बनाती है, छात्रों की विभिन्न इंद्रियों को क्रियाशील भी बनाती है, एक्टिव होते हैं इससे छात्रों की इंद्रियाँ। छात्रों को नवीन उपकरण के प्रति उत्सुक भी बनाती है और पाठ में कक्षा का जो अवधान है, कंसंट्रेट है, उस वो है भी बच्चे बनाकर रखते हैं। चारों ही ऑप्शन सही हैं। पूछा है इसमें मुख्य प्रायोजन क्या है, तो इसका मुख्य प्रायोजन ये होता है कि जितना ज्यादा हम साधनों को देखकर, सुनकर और फिर हम कार्य करते हैं तो बच्चे क्या हैं, उन चीजों को बहुत जल्दी कैच करते हैं। ठीक है, तो छात्रों की विभिन्न इंद्रियों को क्रियाशील बनाना ही मुख्य उद्देश्य है। बाकी तीन ऑप्शन जो हैं वह भी सही है, लेकिन हमें मुख्य जो है वह देखना है। तो देखिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में इसी तरीके से आएँगे, आपको कई बार चारों ऑप्शन सही लगेंगे, लेकिन उपयुक्त जो आंसर है उसको हमें चूज करना है। भाषा शिक्षण में उद्योतन सामग्री के प्रयोग का लक्ष्य है शिक्षक के ज्ञान में स्पष्टता लाना, बालकों के भावों को उत्प्रेरित करना, पाठ्य वस्तु में स्पष्टता लाना या भाषा शिक्षण में योगदान करना। भाषा शिक्षण में जो उद्योतन सामग्री है उसका जब प्रयोग किया जाता है तो उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, उसका लक्ष्य क्या होता है? तो देखिए उसका जो उद्देश्य ही होता है जिससे कि बालकों के भावों को प्रेरणा मिल सके। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, बालक पुस्तकालय में जाकर अपनी पसंद की पुस्तकें पढ़ने की आदत डाल सकेगा, यह व्यवहारगत परिवर्तन किस उद्देश्य से है? ज्ञान बढ़ाने के लिए, अर्थ ग्रहण हेतु, अभिरुचि विकसित करने हेतु या अभिवृत्ति विकसित करने हेतु। देखिए अभिरुचि विकसित करने हेतु या अभिवृत्ति विकसित करने हेतु। तो बालक जो है वो लाइब्रेरी में जाकर पुस्तकें जो है वो पढ़ सके, ये आदत डलवानी है। तो इससे क्या परिवर्तन आएगा, इसका क्या मुख्य उद्देश्य है ऐसा करने का? तो इससे क्या होगा, बच्चे जो हैं उनकी अभिरुचि का विकास होगा। बच्चे जितना ज्यादा रुचि लेंगे तो उससे वह उन पुस्तकों को पढ़कर अर्थ अर्थ ग्रहण कर सकेंगे, उनका ज्ञान बढ़ेगा और उनका जो एटीट्यूड है उनका भी विकास होगा। तो सी ऑप्शन जो है उसमें आपके ए, बी और डी ये सभी समाहित हैं, इसीलिए उपयुक्त आंसर है सी। शब्दों पर शिरोरेखा नहीं खींचने वाले बालकों को सम्यक अभ्यास कराने के लिए उपयुक्त रहता है। शब्दों पर जो ये लाइन होती है इसको बोलते हैं शिरोरेखा। ठीक है, तो शिरोरेखा नहीं खींचने वाले बालकों को यदि प्रैक्टिस करा, कराई जाए तो सबसे उपयुक्त क्या रहेगा? कक्षा में लिखित अभ्यास कराएँ, लिखित गृह कार्य देना, श्यामपट्ट पर अभ्यास करवाना या श्रुतलेख कराना। तो देखिए लिखित गृह कार्य देना ये तो गलत ही है। ठीक है, घर में भी बच्चा वही कार्य करेगा यदि वह शिरोरेखा नहीं खींच रहा है। तो ए, सी और डी इनमें से जो उपयुक्त आंसर होगा वो ये होगा कि कक्षा में ही लिखित अभ्यास कराया जाए।
प्राथमिक स्तर पर भाषा का शिक्षण कराया जाता है हिंदी का शिक्षक बनाने हेतु, समाज में शिष्टाचार सिखाने हेतु, भाषा में निपुणता प्राप्त कराने हेतु या अन्य विषय पढ़वाने हेतु। तो भाषा का शिक्षण जो है वो प्राथमिक स्तर पर क्यों कराते हैं? उसका रीजन यह होता है कि हिंदी का शिक्षक बनाने के लिए नहीं करवाते हैं, ना ही अन्य विषय को पढ़वाने के लिए करवाया जाता है। इसका आंसर है जिससे कि वह भाषा में निपुणता प्राप्त कर सके। प्राथमिक कक्षाओं का भाषा विकास उपयोगी है। बौद्धिक विकास में, सृजनशीलता में, अधिकाधिक ज्ञान प्राप्त करने में या उपरोक्त सभी। तो हमारी प्राथमिक कक्षाएँ हैं, वहाँ पर भाषा का विकास जो है वो उपयोगी होता है। क्यों उपयोगी होता है? क्योंकि वहाँ पर बौद्धिक विकास में वृद्धि होती है, बच्चे की क्रिएटिविटी ये बढ़ती है और उसे ज्ञान की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, भाषा ज्ञान के विकास से प्राप्त आदर्श सद्वृत्तियाँ हैं। अपनी संस्कृति से लगाव, अच्छे सामाजिक आदर्श, साहित्य प्रेम या उपरोक्त सभी। तो भाषा ज्ञान के विकास से जो प्राप्त आदर्श सद्वृत्तियाँ हैं वो क्या हैं? तो वो हैं कि इससे बच्चा जो है वो अपनी संस्कृति से लगाव रखेगा, उसके अंदर अच्छे सामाजिक आदर्श आएँगे, साहित्य के अंदर उसकी रुचि जो है, प्रेम है, उसका विकास होगा। तो ये सभी भाषा ज्ञान के विकास से प्राप्त आदर्श सद्वृत्तियाँ हैं, अच्छी वृत्तियाँ हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टीन, प्राथमिक स्तर पर मौन पठन से लाभ है। देखिए मैं हर बार बिल्कुल नए नए तरीके के क्वेश्चन लेकर आती हूँ जिससे कि आपके सभी कंसेप्ट जो है वो क्लियर होते जाएँ, ठीक है। तो एक भी टॉपिक जो है, जितने भी आपके टॉपिक हैं उसके अकॉर्डिंग ही मैंने सभी चीज़ें जो है वो इंक्लूड की है और अब तक लगभग सभी टॉपिक जो हैं आपके शिक्षण से संबंधित तो वो पूरी हो भी चुकी हैं। क्वेश्चन फोर्टीन है, प्राथमिक स्तर पर मौन पठन से लाभ है। अनुशासन हेतु, शिक्षक के आगम हेतु, शीघ्रता से ज्ञान प्राप्त या शारीरिक विकास। तो बच्चा जो है वो मौन पठन कर रहा है तो प्राथमिक स्तर पर उससे क्या प्रॉफिट होगा, उससे क्या लाभ होगा? शारीरिक विकास, इसका तो कोई लिंक ही नहीं बन रहा है। शिक्षक के आगम हेतु ये भी नहीं होगा, तो आंसर होगा शीघ्रता से ज्ञान प्राप्त हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, शिक्षक द्वारा पाठ योजना निर्माण का उद्देश्य है। जो शिक्षक द्वारा लेसन प्लान बनाए जाते हैं तो उसका उद्देश्य क्या होता है? तो आप लोगों ने भी लेसन प्लान बनाए थे जब आप लोगों ने बीएड या बीएसटीसी किया था। तो इससे शिक्षण प्रभावी होता है, विषय का ज्ञान होता है, अनुशासन या समय का सदुपयोग होता है। तो देखिए इसमें तो बिल्कुल सोचना ही नहीं है कि इससे टीचिंग जो है वो बहुत इफेक्टिव हो जाती है, ठीक है, इसीलिए लेसन प्लान बनाए जाते हैं।
विषय वस्तु के व्यापक अध्ययन को कहेंगे। क्या कहेंगे? विषय वस्तु के व्यापक अध्ययन को गहन अध्ययन कहेंगे, सूक्ष्म शिक्षण कहेंगे, द्रुत अध्ययन कहेंगे या विश्लेषण कहेंगे। तो जो कंटेंट है, विषय वस्तु है, उसका जब व्यापक स्टडी की जाती है तो उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे गहन अध्ययन। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवनटीन, मौन पठन का महत्व है। गद्य में, पद्य में, नाटक में या एकांकी में। तो मौन पठन जो है, जो कि बिल्कुल साइलेंस रूप में किया जाता है, तो उसका महत्व जो गद्य में है, पद्य में है, नाटक में है या एकांकी में है। तो देखिए बी पद्य में यानी कविता में मौन पठन का कोई महत्व नहीं है, नाटक में भी नहीं है, तो आंसर क्या होगा यहाँ पर? गद्य में। ठीक है, नेक्स्ट है मौखिक भाव प्रकाशन संभव नहीं है। अभिनय में, लेख लिखने में, कहानी कहने में या संवाद में। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, मौखिक भाव प्रकाशन जो है वह किस किसमें संभव है। यदि ये आपको पता है तो आप सही आंसर पर पहुँच जाएँगे। तो देखिए मौखिक भाव प्रकाशन जो है वह अभिनय करने में, अभिनय करते हैं तब हम अपने मुख से जो भाव है उनको बाहर प्रकट करते हैं, कहानी कहने में भी करते हैं और संवाद में भी करते हैं, लेकिन लेख लिखने में मौखिक भाव प्रकाशन की आवश्यकता नहीं है। 19 क्वेश्चन है, उच्चारण दोष का प्रमुख कारण है संकोच, भय, अज्ञानता या आलस। तो आलस तो यहाँ पर नहीं होगा आंसर। तो यहाँ पूछा है उच्चारण दोष का प्रमुख कारण, प्रमुख कारण क्या होता है? तो इसका प्रमुख कारण होता है अज्ञानता। यदि, यदि उस शब्द का ही ज्ञान नहीं है तो उच्चारण गलत कहेगा। अंतिम प्रश्न है, छोटे बच्चों हेतु उपयोगी है भाषण, सस्वर पाठ, मौन पाठ या वाद विवाद। तो छोटे बच्चों के लिए क्या उपयोगी रहेगा? भाषण रहेगा। देखिए लेक्चर जो है वो छोटे बच्चों के लिए उपयोगी नहीं रहता है। मौन पाठन बच्चे नहीं कर पाएँगे, अभी छोटे हैं। वाद विवाद भी नहीं कर पाएँगे। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा सस्वर पाठन, स्वर के साथ जो भी पाठ करवाया जाता है। तो ये था अंतिम प्रश्न। इसी तरीके से प्रैक्टिस चलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.